सो Hay guys, एक बहुत ही बड़ी गुड न्यूज निकल कर आ रही है। अब एटीएम में आपको कैश की कमी देखने को नहीं मिलेगी। RBI का एक नया सर्कुलर आया है, इस वीडियो में लाइव प्रूफ के साथ बात करेंगे। सो प्लीज इस वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा। So let get straight to the video. So चलो मैं प्रूफ के साथ बात करता हूं। तो ये मैं RBI के ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर आ चुका हूं। यहाँ पे एक देख सकते हैं लंबा चौड़ा सर्कुलर है। वैसे ये कल ही आ गया था, कुछ रीजन के वजह से मैं वीडियो नहीं दे पाया, तो काफी लंबा चौड़ा है, उतना पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिंपल से लैंग्वेज में समझा देता हूं, एक लाइन में समझ जाइएगा। तो रूल ये है कि किसी भी बैंक के एटीएम में एक महीने में लगातार 10 दिन तक कैश नहीं रहता है तो उस कंडीशन में उस बैंक के एटीएम को दस हजार रुपया का पेनल्टी देना पड़ेगा। और ये ऐसा एक एटीएम में लागू नहीं होगा, पूरे इंडिया में उस बैंक के जितने भी एटीएम है लगातार अगर 10 दिन तक कैश नहीं रहता है एक महीने में तो प्रत्येक एटीएम में जो है उस एटीएम यानी कि उस बैंक को जो है दस हजार रुपया का पेनल्टी देना पड़ेगा। तो अब ऑब्वियस सी बात है, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि कोई बैंक फ्री फोकट में RBI को दस हजार रुपया दे दे। तो ऑब्वियस सी बात है कि अब आपको सभी एटीएम में कैश तो एटलीस्ट देखने को मिलेगा। अगर लगातार 10 दिन तक कैश बैंक नहीं रखती एटीएम में तो उनको जो है दस हजार रुपया का पेनल्टी देना पड़ेगा, जो कि क्लियरली यहाँ पे मेंशन्ड है, रूल के साथ मेंशन्ड है, डेट भी बताया है कि यहाँ पे जो है cash out at any ATM more than 10 hours in a month will attract a penalty of 10,000 per ATM. Clearly यहाँ पे बोल दिया गया है। और ये लागू कब से होगा? The scheme shall be effective from October 1 2021, यानी कि 1 अक्टूबर 2021 से ये लागू हो जाएगा। सभी बैंकों को ये यहाँ पे फॉलो करना पड़ेगा। वैसे कुछ लोग कमेंट करेंगे कि थर्ड पार्टी एटीएम भी होता है तो उनका क्या होगा, तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है, in case of white label ATMs the penalty would be charge on the bank which is meeting the cash requirement of the particular WLA। मतलब जितने भी व्हाइट लेबल एटीएम्स होते हैं, व्हाइट लेबल एटीएम्स जो थर्ड पार्टी एटीएम्स होते हैं उनमें भी आपको ये चीज देखने को मिलेगा। तो थर्ड पार्टी एटीएम्स का क्या होता है ना कि वो किसी बैंकों के साथ उनका टाई अप रहता है, तो ऑब्वियस सी बात है जिस बैंक से टाई अप होगा वहां से उनको पेनल्टी यहाँ पे भरना पड़ेगा। तो ये सर्कुलर आ चुका है और ये लागू हो जाएगा 1 अक्टूबर 2021 से कि किसी भी बैंक के एटीएम में एक महीने में लगातार 10 दिन तक कैश नहीं रहता है तो उस कंडीशन में उस पर्टिकुलर एटीएम के लिए दस हजार रुपया का पेनल्टी देना पड़ेगा। और ये मल्टीपल टाइम हो सकता है, जैसे कि एक महीने में एक बार हो गया तो दूसरे महीने में अगर नहीं रहा तो दूसरे महीने भी देना पड़ेगा। और ये RBI कैलकुलेशन कैसे करेगी कि उस पर्टिकुलर टाइम में उस एटीएम में कैश था या नहीं था। तो यहाँ पे क्लियरली मेंशन्ड है कि first statement of the month fifth 2021, यानी कि एवरी मंथ के यानी कि 5 तारीख को बैंकों को स्टेटमेंट भेजना पड़ेगा, RBI को उस एटीएम का स्टेटमेंट देना पड़ेगा, जिससे RBI ये फाइनलाइज कर लेगी कि उसमें एटीएम में पैसा था या नहीं था। तो ये RBI का एक स्ट्रिक्ट रूल है जो कि बैंकों को फॉलो करना ही पड़ेगा। तो डेफिनेटली अब क्या है कि बैंक काफी मनमानी कर रही थी, ऑब्वियस सी बात है बहुत सारे चार्जेस लगाते हैं bank atm में ट्रांजेक्शन करने को। मैंने हाल ही में कितने सारे वीडियो दिए हैं जिसमें एटीएम ट्रांजेक्शन पे भी चार्ज लगता है, तो आप उन सभी वीडियो को भी जाके देख सकते हैं, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो अभी ये बहुत ही बड़ा सिकंजा यहाँ पे कसा गया है। डेफिनेटली अब सभी बैंकों के एटीएम में आपको एटलीस्ट कैश तो यहाँ पे लिखा हुआ नहीं मिलेगा कि कैश अभी अवेलेबल नहीं है। डेफिनेटली इस रूल को फॉलो करेंगे, नहीं तो दस हजार का पेनल्टी यहाँ पे देना पड़ेगा। अच्छा, इन इन केस अगर एटीएम का मशीन खराब हो गया या कोई टेक्निकल प्रॉब्लम है तो उसमें कोई पेनल्टी नहीं लगेगा। सिर्फ अगर एटीएम में कैश नहीं है देन उसी सिचुएशन में यहाँ पे पेनल्टी देना पड़ेगा। तो ये बहुत ही बड़ा गुड न्यूज था। प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा। मैं कल तो ऐसे वीडियो नहीं दे पाया, लेकिन मैंने सोचा वीडियो बनाना तो बहुत जरूरी है, आपको बताना बहुत जरूरी है। काफी लोगों को पता नहीं होगा तो अभी मैंने बता दिया, तो वीडियो को शेयर करिए। जितना ज्यादा शेयर करेंगे लोगों को काफी अच्छा खुशखबरी मिलते जाएगा कि एटीएम में अब कैश की कमी डेफिनेटली नहीं होने वाली है, क्योंकि पेनल्टी का ही सीन आ चुका है। सही थी आज की वीडियो, वीडियो हेल्पफुल लगा लाइक करेगा। इसी तरीके से इंफॉर्मेटिव अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। कोई डाउट बचता है तो कमेंट करना ना भूले। मिलते हैं साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।